Hello students, welcome back to the channel Dinesh sir live study. आप मेरे साथ सीख रहे हैं 2020 में आया हुआ 12th का नया सिलेबस। मैथ्स 2 के अंदर 6 चैप्टर differential equation के अंदर एक्सरसाइज 6.3 हमारा शुरू था। आज हम इसको फिनिश करने वाले हैं। जो लास्ट क्वेश्चन नंबर 4 है, इसके अंदर 5 सब क्वेश्चंस हैं, सारे के सारे क्वेश्चंस हम करेंगे। अभी तक आपने जो किया था क्वेश्चन नंबर 1 2 3, उसी के तर्ज पर अब आगे हम करेंगे। बट ये जो क्वेश्चन नंबर 4 है थोड़ा सा अलग टाइप है। जैसे कि आप जानते हो dy upon dx जब होता है तो मैंने आपको बताया था कि वेरिएबल को सेपरेट करो, dy को एक तरफ, dx को दूसरी तरफ, और x वाले सारे टर्म dx के पास लेके आओ, y वाले सारे टर्म dy के पास लेके जाओ, दोनों साइड का इंटीग्रेशन ले लो, जिससे differential equation सॉल्व हो जाता है। लेकिन कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जहां पर x और y सेपरेट नहीं हो पाते, इस तरह से एक दूसरे में मिले हुए होते हैं सातों जन्म के लिए जिस तरह से। तो ऐसे अगर सेपरेबल, जो ऐसे वेरिएबल है जो सेपरेट नहीं हो सकते, dx और dy को अलग करने के बाद x और y को अलग नहीं कर सकते, तो उनके साथ कुछ अलग तरीके से व्यवहार करना पड़ता है, विलन बन जाना पड़ता है। और क्या वो तरीका है आज हम वो सीखेंगे। क्वेश्चन नंबर 4 में reduce each of the following differential to the variable separable form and hence solve, यानी कि पहले इसको रिड्यूस करो, एक ऐसे इक्वेशन में रिड्यूस करो कि to the variable separable form, to the variable separable form, कि ये जो इक्वेशन दिया होगा उसको पहले सिंप्लीफाई करो ताकि उसके जो वेरिएबल्स है उसको सेपरेट कर पाओ, x को अलग कर पाओ, y को अलग कर पाओ, या तो x y के बदले अगर दूसरा कुछ है उसको अलग कर पाओ, and hence solve. Hence solve मतलब तब जाके उसको सॉल्व करना है, यानी पहले सॉल्व नहीं करना है। क्वेश्चन नंबर 2 और 3 में क्या था, हम differential equation को सॉल्व करते थे, dx और dy को अलग करते थे, x और y टर्म्स को अलग करते थे, इंटीग्रेशन लेके सॉल्व करते थे। क्वेश्चन नंबर 3 में उतना करने के बाद पर्टिकुलर सोल्यूशन निकालते थे, c की वैल्यू निकालते थे और वापस से रख देते थे। क्वेश्चन नंबर 5 में थोड़ा सा एडवांस है कि पहले आपको उसको सॉल्व करने के पहले वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में लाना है। अब कैसे देखो, जैसे कि यहाँ पर पहला क्वेश्चन देखते हैं, dy upon dx है is equal to cos x plus y है, ओके। तो यहाँ पर ये cos के एंगल में x प्लस वाई है, तो हम यहाँ dy समझो यहीं रखते हैं, dx को यहाँ लाते हैं, तो ये x प्लस वाई कॉस के एंगल में होने की वजह से वो सेपरेट नहीं हो सकता, x और y को अलग से कहीं लेके नहीं जा सकते। तो ऐसे क्वेश्चन हम क्वेश्चन नंबर 4 में सीखेंगे, बहुत ही मजेदार है, इंटरेस्टिंग है, मजा आने वाला है। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। आपको इस चैप्टर का जब भी कोई क्वेश्चन मिले कि आप देखो कि यहाँ x और y को सेपरेट नहीं कर पा रहे हो, तो सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज करेंगे। देखो हाँ, ये जो मैं तरीका बताने जा रहा हूँ पूरे 5 क्वेश्चन में होगा। यहाँ x प्लस वाई है कॉस के एंगल में, तो उसी x प्लस वाई को आप u या तो v सब्स्टिट्यूट कर लो। आपके टेक्स्ट बुक में u बोला गया, हम u लेटर को प्रीफर करेंगे हर बार। फोर्थ के अंदर जितने क्वेश्चन है x प्लस वाई की जगह पर u रख दिया। अब डिफ्रेंशिएट करो, differentiating with respect to x करो तो क्या आ जाएगा, यहाँ पर लिख सकते हो differentiating with respect to x, तो x का derivative with respect to x 1 होगा, Y का derivative with respect to x d y by d x हो जाएगा और u का derivative d u by d x हो जाएगा। अब यहाँ से आप dy by D x की वैल्यू निकाल सकते हो। dy by D x क्या हो गया, यहाँ से ये वन यहाँ पर आया तो d u upon d x, ये वन आया तो माइनस वन। क्यों ये किया? बिकॉज ये जो d u by d x है, ये dy by D x की जरूरत है हमें यहाँ पर, ठीक है। तो dy by D x एक सब्सटीट्यूशन आ गया और x प्लस वाई दूसरा सब्सटीट्यूशन आया। यहाँ देखो x प्लस वाई है, उसकी जगह पर u रखना और जो dy by D x है उसकी जगह पर ये रखना, जिससे क्या होगा, हमारा क्वेश्चन ही बदल जाएगा। हमें बोला ही वही गया है कि रिड्यूस करो जो डिफरेंशियल इक्वेशन दिया है ना टू द वेरिएबल सेपरेबल, ठीक है। यहाँ x और y को हम अलग नहीं कर रहे तो उसको u नाम दे दिया। अब देखो आगे क्या होगा, जो क्वेश्चन है अब इसको वन नंबर डालो एंड लिखो from one d y by d x की जगह पर ये रखो d u upon d x minus one और is equal to cos x plus y की जगह क्या रखोगे, u, ये आ गया। इसके बाद देखो ये d u by d x है minus one equal to cos u. अब हमारे पास दो वेरिएबल है, एक u है u और एक x है, y हट गया है, जो y था हट गया है, x और u आ गए, x और u y को हमने रिप्लेस कर दिया, ठीक है, यहाँ dy by d x से। तो अब क्या करना पड़ेगा, देखो पहले तो ये du by d x को अकेला कर दो, du है ये is equal to minus one इस तरफ गया तो वन प्लस कॉस यू हो गया। आगे देखो क्या करना है, du by d x है du और यहाँ पर u वाले टर्म से, तो du ऊपर है तो du को यहीं रखना पड़ेगा और जो dx है उसको यहाँ ले जाएंगे इक्वल के राइट साइड में। ये जो वन प्लस कॉस यू है ये एक साथ इसको इस तरफ लेके आओ du के नीचे, okay, one plus cos u, ये क्या था, इधर समझो कुछ भी है, समझो यहाँ dx आता है इंटू dx आता है, तो ये आके डिवाइड हो जाएगा, ये हो गया इस तरह से dx, dx के साथ कुछ भी नहीं है तो वन है समझो। अब हम दोनों साइड का इंटीग्रेशन लेंगे, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, जैसा आप क्वेश्चन नंबर थ्री और टू में कर रहे थे वैसे ही, एकदम इजी है, कुछ नहीं, सिर्फ इतना नया था। क्या करना था, क्वेश्चन में जो x प्लस वाई है उसकी जगह u आ जाएगा और इसको डिफ्रेंशिएट करने का, ये जो स्टेप मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये आपको हर बार करना है। ये जो स्टेप मैं आपको बता रहा हूँ ये स्टेप आप हर बार करोगे, हर क्वेश्चन में करोगे। इसको एकदम फिक्स कर लो, इसको आप कहीं पर लिख लो चाहिए तो अलग से, ये आपका इंपॉर्टेंट स्टेप है। जब भी आप शॉर्ट नोट्स वगैरह बनाते हो ना तो वहां पर कोशिश किया करो कि 6.3 के अंदर जो रिड्यूस वाला क्वेश्चन होगा, जो सेपरेबल वेरिएबल सेपरेबल वाला, तो ये काम हर बार करना है। अब यहाँ पर x प्लस वाई था, यहाँ हो सकता है x इंटू वाई आ जाए, x माइनस वाई आ जाए, जो भी आए, तो ये तरीका हर क्वेश्चन में करोगे, ठीक है। तो इसका तो एक अलग ही सेक्शन हो गया, कोई बात नहीं। उसके बाद एक बार आपने इसको सब्सटीट्यूट किया तो फिर वापस पहले क्वेश्चन नंबर टू और थ्री जैसा क्वेश्चन आ जाता है। अब इसका इंटीग्रेशन करना है। इंटीग्रेशन करने के पहले थोड़ा इसको सिंप्लीफाई कर लेते।
One plus cos A, one upon one plus cos u का इंटीग्रेशन निकालना थोड़ा डिफिकल्ट होगा ना, तो यहाँ पर मैं साइड में आपको रफ वर्क देता हूँ वन प्लस कॉस यू। तो देखो यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊँ कॉस टू थीटा तो होता है, अ, two cos square minus two cos square theta minus one, मुझे वन प्लस चाहिए था ना, तो ये माइनस वन अगर यहाँ से उठा के यहाँ लाते तो one plus cos two theta two cos square theta आया। तो ये one plus cos two theta नहीं है, वन प्लस कॉस यू है, टू नहीं है। अगर ये टू नहीं होगा तो यहाँ थीटा अपॉन टू आ जाएगा। तो ये देखो रिप्लेस करते हैं डी यू अपॉन ये one plus cos theta, one plus cos u, समझो ये थीटा की जगह यू है, टू कॉस स्क्वायर क्या आ जाएगा, two cos square u upon two, क्योंकि थीटा नहीं यू है। और सिंप्लीफाई करो, ये जो कॉस स्क्वायर है वन अपॉन कॉस स्क्वायर, ये टू को साइड में रखो वन अपॉन टू, ये वन अपॉन कॉस स्क्वायर क्या हो जाएगा sec square u upon two, और यहाँ पर डी यू है इज इक्वल टू ये डी एक्स है। अब दोनों साइड का इंटीग्रेशन ले लो, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, यहाँ पर भी यहाँ पर भी, ओके। अब यह हाफ है, हाफ को बाहर ले लो। देखो सेक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन आता है, यहाँ पर वन अपॉन कॉस स्क्वायर था, पहले मैंने इसको सिंप्लीफाई कर दिया। सेक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है, टेन, सेक्स स्क्वायर का देखो टेन थीटा का डेरिवेटिव देखोगे टेन थीटा का तो सेक्स स्क्वायर थीटा आता है, तो सेक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन टेन थीटा आएगा, but sec square u by T, T two है तो tan u by two, but ये जो you x की जगह पर you by two है इसका वापस डेरिवेटिव लेके डिवाइड करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन है। You by two का डेरिवेटिव वन बाई टू आता है, तो यहाँ पर वन बाई टू से आप डिवाइड कर दो इस चीज़ को, इज इक्वल टू ये कुछ नहीं है तो वन है, वन का integration with respect to x x आएगा और एक कांस्टेंट आ जाएगा एक्स। यहाँ पर देखो ये हाफ से हाफ कट हो जाएगा, क्या बच गया tan u by two, okay, और ये is equal to x, x चाहिए तो यहाँ ले लो minus x is equal to c, वहीं रखोगे तो भी चलेगा। यू बाद में रिप्लेस करना है, यहाँ देखो यू था क्या क्वेश्चन में, यू था क्या, नहीं था, बट you हमने खुद से लाया था, तो आंसर में यू कैसे रखेंगे, तो क्वेश्चन में यू नहीं था तो यू क्या था एक्स प्लस वाई, इस यू को हटा दो, यू की जगह रखो tan x plus y upon two minus यहाँ पर x आ जाएगा is equal to c, okay, इस तरह से आ गया, या तो माइनस एक्स को वहीं पर भी रखोगे तो भी चलेगा। तो ये आपका फाइनल आंसर आ चुका है, इस तरह से करना है। अब मैंने एक आपको बता दिया क्वेश्चन नंबर फोर में वन, उम्मीद करूंगा आप सब खुद से कर लोगे, सब कर लोगे, टेंशन मत लो। एक पहले इसको आप कॉपी करो, मैंने यहाँ पर कुछ फॉर्मूले जो यूज किए वो बताया है, ओके, यहाँ से ये आप कॉपी करना इस तरह से, ये है। और अब वीडियो को स्टॉप करके सेकंड खुद से ट्राई करना, नहीं आएगा तब वीडियो प्ले करके आगे मैच करना, कहां पर आप अटक रहे थे, आ गया तो मैच करके देखना आपका राइट है या रॉन्ग है, खुशी मनाना, कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा आपका, ठीक है। चलो सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, इसको कॉपी करो। जैसे आपने फर्स्ट क्वेश्चन किया उसी तरीके से बस सेकंड करो। सबसे पहले रिड्यूस कर दो सेपरेबल, वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में। मतलब क्या, देखो सबसे पहले क्वेश्चन देख के समझने की कोशिश करो, क्या एक्स और वाई अलग हो सकता है सीधे इज्जत से। देखो एक्स माइनस वाई का स्क्वायर है, इसके पहले क्या प्रॉब्लम था, कॉस का एंगल था एक्स प्लस वाई, तो ये एंगल होने की वजह से ये अलग नहीं हो पा रहा था, सेपरेट नहीं हो पा रहा था। यहाँ पर x minus y the whole square है, अगर इसको स्क्वायर रूट लेते भी हो तो ये स्क्वायर स्क्वायर जाके फिर आ, ये एक है, ओके, और यहाँ पर तो मतलब नहीं हो सकता सेपरेट। तो हमको क्या, हम इसको क्या करेंगे इजीली, ये जो x माइनस वाई है ना, जिस जो सेपरेट नहीं हो रहा उसी को u कंसिडर करना, लेट करना, फिर डिफरेंशिएट करना, differentiating with respect to x, basic x को बेसिक रखना, x का derivative with respect to x one होता है, y का derivative with respect to x dy by d x, और u का derivative with respect to x ये होता है। अब आपको ये बेसिकली ये आ चुका है, ये चीजें आप यूज करोगे। यहाँ पर देखो आपको dy by D x है, तो एक काम करो, ये dy by D x वहां ले जाओ one, d u by d x यहाँ आने दो तो minus d u by d x हो गया, ये प्लस था ये, और minus d y by d x वहां जाके plus d y by d x हो गया। क्यों किया? ये जो चीजें हैं हम लोगों के लिए अब रिप्लेसमेंट है, यहाँ हम सब्सटीट्यूट करेंगे। फटफट देख लो, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा आपको। X माइनस वाई जो है u है, u, तो u square is equal to d y by d x, देखो यहाँ से रिप्लेस करो, one minus d u upon d x ये है, और ए स्क्वायर ये अरे इज इक्वल टू, यहाँ मैंने क्या कर दिया, ये यू स्क्वायर इंटू है ना, यहाँ पर गलती से इक्वल लिख दिया, चलो इंटू है, ओके, इज इक्वल टू यहाँ पर ए स्क्वायर है, तो ये ए स्क्वायर। <clears throat> अब देखो आगे क्या करेंगे, अब ये यू स्क्वायर इंटू, अब इस यू स्क्वायर इंटू है ना उसको वहीं लेके चले जाओ, या तो क्या करेंगे देखो, आ, चलो इसको उधर लेके जाते हैं, यू स्क्वायर वहां गया डिवाइड हो जाएगा, one minus d u by d x is equal to a square, ये इंटू है यहाँ आके डिवाइड हो गया, ओके। अब क्या करोगे और सिंप्लीफाई करते हैं, देखो इसको minus d u by d x को उधर लेके जाते हैं, वन, ये वहां जाएगा तो ये पूरा टर्म यहाँ आएगा, ये निगेटिव है इसको पॉजिटिव करने के लिए वहां ले जा रहे हैं, तो a square upon u square यहाँ आया तो minus a square upon u square, जो d u by d x को वहां लेके गए तो प्लस हो गया d u by d x. इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करो, u square into one, u square minus a square upon u square is equal to d u by d x. अब क्या करना है, अब सेपरेट करो। देखो अभी तक मैं क्या कर रहा था, रिड्यूस कर रहा था, रिड्यूस कर रहा था वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में। अब यहाँ मुझे u मिल गया, u के लिए du है और x, x है ही नहीं लेकिन dx है, ओके, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अब क्या करेंगे देखो यहाँ पर जो du ऊपर है उस तरफ है तो इसको वहां ले जाना पड़ेगा, dx नीचे है तो dx को यहाँ लेना, जो d वाला टर्म होता है ना du dx dy, जो ऊपर रखे रहता है उसको उधर ही रखने का, जो नीचे होता है उसको दूसरी तरफ ले जाना है। dx नीचे है देखो डिनोमिनेटर में, इसको इस तरफ लाओ तो इस तरफ dx आ गया और is equal to du को यहीं रखा, ठीक है, सबसे पहले इनका काम कर दिया। अब इसमें देखो ये सारे u है, x है क्या कहीं पर नहीं, तो इसको यहाँ रख के मतलब नहीं, इसको इक्वल के दूसरे साइड लेके जाओ, तो ये वहां जाएगा तो उल्टा हो जाएगा, यू स्क्वायर नीचे है तो ऊपर हो गया और ये ऊपर था न्यूमरेटर में वो नीचे हो गया, इस तरह से अब आ चुका है। अब आप दोनों साइड का इंटीग्रेशन ले लो हर बार की तरह। यहाँ पर हमने क्या किया था, इनको रिड्यूस किया था, अब हम लोग इसको सॉल्व कर रहे हैं। अब क्या कर रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं। सॉल्व करने का मतलब क्या है, ये dx और du हटना चाहिए। अब देखो ये dx है, इसका इंटीग्रेशन तो इजीली आएगा, थोड़ा इसको मॉडिफाई करते हैं। U square upon u square minus a square, इसका इंटीग्रेशन कैसे निकालें? तो देखो आपने सीखा था, ऐसे जब भी होते हैं दोनों का पावर सेम है, यू स्क्वायर यू स्क्वायर, तो आप क्या करो, कुछ तो एडजस्टमेंट करो। एडजस्टमेंट कैसे करना है, यहाँ देखो u square minus a square है और ए स्क्वायर क्या है, कांस्टेंट है, तो खुद से मैं क्या करता हूँ, minus a square plus a square कर देता हूँ, जिससे क्या होगा कि इसका न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में देखो ये वाला पोर्शन सेम हो गया और ये कैंसिल आउट हो जाएगा। इसका इंटीग्रेशन डायरेक्ट एक्स आएगा, आपको पता है, लेकिन अभी मत लो, क्योंकि अगर इसका इंटीग्रेशन यही निकाल दिए, चलो मैं निकाल भी देता हूँ अगर, तो वन है, वन का इंटीग्रेशन एक्स आएगा, लेकिन एक कांस्टेंट यहाँ पर सी वन देना पड़ेगा, दे दो चलो कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अगर आप चाहे तो इसको लिखते जाओ और दोनों का इंटीग्रेशन एक साथ निकाल के एक ही बार एक कांस्टेंट निकालना, नहीं तो अगर आप चाहते हो क्यों बार बार इसको मैं लिखते जाऊं, यहीं पर इंटीग्रेट कर देता हूँ, इसको बाद में करेंगे, तो इसको कर दो इंटीग्रेट यहीं पर, बट जब भी एक इंटीग्रेशन करोगे तो एक कांस्टेंट बाहर निकाल देना, ठीक है। तो ये एक्स हो गया, चलो इसका काम तमाम। इसका आप करेंगे, इसको स्प्लिट करो, अभी तक इंटीग्रेशन सॉल्व नहीं हुआ, इसको स्प्लिट करो, u square minus a square और यहाँ पर प्लस ए स्क्वायर है, तो ये जो डिनोमिनेटर है इसको दो बार स्प्लिट कर दो इस तरह से, u square minus a square इस तरह से, ठीक है। और ये इंटीग्रेशन हो गया, ये डी यू हो गया प्लस सी वन। अब क्या करो, x is equal to integration दोनों के पास जाएगा, अब ये कैंसिल हो गया, ठीक है, दोनों सेम सेम है तो वन आ गया, इंटीग्रेशन पहले इसके पास गया तो वन, डी यू को आने दो इसके पास, फिर प्लस इंटीग्रेशन यहाँ आने दो, a square upon u square minus a square और d u plus c one. अच्छा इसमें भी देखो ए स्क्वायर है ना, ये कांस्टेंट है ऊपर, तो यहाँ पर वन लिख के ए स्क्वायर को बाहर ले लो, सिंप्लीफाई करके बता रहा हूँ, टेंशन मत लो। X is equal to, अब वापस से वन का integration with respect to u, अब देखो यहाँ वन का इंटीग्रेशन x आया, बट यहाँ वन का इंटीग्रेशन u आएगा। आप बोलोगे सर इधर भी वन था, इधर भी वन था, इधर x लिया तो इधर u क्यों लिया? देखो ये वन था ना, वन का integration dx with respect to x था तो आंसर x आया। यहाँ वन का integration with respect to u है, वन का integration with respect to u है तो आंसर में u आएगा, समझ में आ रहा है, प्लस ये ए स्क्वायर। अब देखो ये फॉर्मेट देखो क्या है, ये याद करो one upon x square minus a square, integration आपने किया है, इंटीग्रेशन के सारे फॉर्मूले याद होने चाहिए। ये जो था इसका फॉर्मूला क्या था, one upon two a log x minus a ऊपर अपॉन एक्स प्लस ए और प्लस कॉन्स्टेंट सी, ये फॉर्मूला था, याद है ना। तो ये फॉर्मूला यूज करेंगे, ए स्क्वायर बाहर है, इसका formula one upon two a, a मतलब कांस्टेंट, ए की जगह पर यहाँ भी ए है, सो वन अपॉन टू ए, ये ए है, ओके। फिर लॉग, लॉग क्या था, यहाँ x माइनस ए है तो ऊपर x माइनस ए, यहाँ u माइनस ए है तो u minus a upon u plus a. अब देखो इस x का पहले से एक कांस्टेंट था सी वन, यहाँ से दोनों में से मिला के और एक कांस्टेंट आएगा तो एक नया कांस्टेंट हो जाएगा, सी टू लिख सकते हो या सी लिख सकते हो, कांस्टेंट बदलते जाओ। ये सी वन और यहाँ का एक कांस्टेंट और है, दोनों मिलके एक नया कांस्टेंट हो गया सी।
उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको बदलते जाने का। ओके, अब आपके पास आ चुका है, यहाँ पर देखो इस ए से ये एक ए कट हो जाएगा और फाइनली आपके पास u जो है उसको रिप्लेस करो, x is equal to ये जो u है, u की जगह क्या रखना है देखो यहाँ पर x minus Y, तो ये u है x minus Y हो गया, प्लस ये a into one a upon two आ गया, और log यहाँ पर ये जो u है u वापस से u की जगह x minus Y कर दो, x minus y minus a upon x minus y plus a और प्लस ये कांस्टेंट सी टू है। अब देखो यहाँ पर ये x और ये x cut हो जाएगा, दोनों सेम है, या तो समझो ये x इस तरफ आया तो minus x, x minus x zero हो गया, तो फाइनली बचेगा क्या, देखो ये जो माइनस वाई है इसको मैं इस तरफ लेके आता हूँ तो ये हो जाएगा प्लस वाई। ओके, ये प्लस वाई हो गया, यहाँ पर ए बाई टू और लॉग है x minus y minus a upon x plus y plus a, अरे x minus ए प्लस नहीं है, और प्लस सी टू हो गया। ये ये हमारा आंसर आ चुका है। अगर आप चाहते हैं कि और सिंप्लीफाई करें इसको तो कर सकते हो। क्या कर सकते हो, यहाँ पर अपॉन टू है ना, सब में टू से मल्टीप्लाई करो। तो ये चलो ये फॉर्मूला दिखाया था, आगे करते हैं इसको और सिंप्लीफाई करो। ये टू है ना, सब में टू से मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा two y is equal to a, ये टू कैंसिल हो गया, यहाँ टू से मल्टीप्लाई हुआ तो टू वाई, यहाँ टू से मल्टीप्लाई किया टू टू कैंसिल, ए आया ए लॉग, और ये जो था वही रहेगा x minus y minus a x minus y plus a, but यहाँ टू से मल्टीप्लाई किया, यहाँ किया, यहाँ पर सी वन था, सी टू था, तो इसमें टू से मल्टीप्लाई करना है टू सी टू, और इसको नया नाम बदल देना, या तो चाहिए तो इसको यहाँ लाना और इसको यहाँ लाके माइनस टू सी टू करके सी कर सकते हो, या ऐसे ही रखो two y is equal to a log x minus, जितना सिंप्लीफाई होता है उतना सिंप्लीफाई करने का, और कांस्टेंट यहाँ कुछ भी आता है उसको बदल के सी रख देने का, और लिखने का ऐसे where c is equal to two c two. Okay, ये हो गया। तो ये आ गया आपका फाइनल आंसर। इस तरह से करना है। अब आप देखोगे कहीं डाइजेस्ट में, यहाँ वहाँ नवनीत में, टारगेट में हो सकता है आंसर मैच नहीं करता हो या पीछे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आंसर में हो सकता है प्लस सी यहाँ आया हो माइनस सी करके, या ये वहाँ हो ये यहाँ हो, आपका ये आंसर राइट है, थोड़ा यहाँ वहाँ आता है तो चलेगा, मतलब चीज़ें तो वही है, थोड़ा आगे पीछे होगा। ये प्लस सी हो सकता है यहाँ आ जाए, या टू वाई वहाँ चला जाए, ये यहाँ लिखा हो, ऐसा लिखा हो दिस इज इक्वल टू, फिर ये टू वाई यहाँ लिखा हो, समझ में आ रहा है कि नहीं? तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका आंसर सही है, जो भी आएगा वो क्वेश्चन नंबर फोर का टू। ओके, तो ये हो चुका है, थोड़ा लंबा सोल्यूशन गया, कोई बात नहीं है, इसको कॉपी करो। चलो आगे देखते हैं। अब देखना है नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड वाला। देखो हर एक क्वेश्चन में थोड़े थोड़े चेंजेस है, मेथड वही है, आपको सिर्फ पहचानना है कि वेरिएबल कहाँ छुप के बैठे हैं मिक्स होके, उनको ढूंढ निकालो, उसको you substitute कर दो। देखो यहाँ पर x plus y into d y by d x है, x और y एक साथ है बट अलग अलग है। देखो y d y by d x के साथ है, x अलग है, बट यहाँ देखोगे sec x square plus y square, तो एक्चुअल में sec के एंगल में आके ये बैठे दोनों। देखो x square plus y square, इनको उठा लो, लेट कर दो इनको, x square plus y square को u मान लो, ठीक है। अब डिफरेंशिएट करो, differentiating with respect to x करना, लेकिन x why you तीन तीन टर्म है, एक x के साथ ही करना। x स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होता है टू एक्स, टू आगे आ गया two x, with respect to x है इसलिए टू एक्स ही आएगा। जब वाई स्क्वायर का करोगे तो टू आगे आके टू वाई हो गया, but with respect to x कर रहे हो इसलिए वाई का अगेन डेरिवेटिव आ गया d y by d x. जब यू का डेरिवेटिव करोगे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स तो क्या जाएगा, d u by d x आ गया। अब यहाँ पर टू टू है, सबको टू से डिवाइड कर दो सिंप्लीफाई करने के लिए। ये हो गया एक्स टू टू कैंसिल, ये हो गया y two two cancel, d y by d x is equal to, यहाँ टू से डिवाइड किया तो one upon two d u by d x आया। अब यहाँ देखोगे तो मुझे x plus y into d y by d x दिख रहा है क्वेश्चन में, और यहाँ पर x plus y d y by d x आया हुआ उसका आंसर, तो यही यूटिलाइज करेंगे। तो ये जो है इसको बॉक्स कर देते हैं हम यहाँ पर, क्योंकि ये हमारा सब्सटीट्यूशन वाला पार्ट है, इनका यूज करके हम आगे करेंगे। बहुत ही सिंपल सम है, ध्यान से देखो, आगे बताता हूँ। ये जो है x plus y d y by d x को इक्वेशन नंबर वन रख दो, इसको टू रख दो, इसको थ्री रख दो। अब यहाँ लिख सकते हैं फ्रॉम वन टू एंड थ्री, मैं टू और थ्री के कंटेंट को वन में रख रहा हूँ। X plus y d y by d x, देखो यहाँ पर half d u by d x, इसको हटा के half d u by d x रख दो, half d u by d x, okay, is equal to, is equal to sec, और यहाँ पर x square plus y square को हमने क्या लिया यू, तो सेक यू हो गया। अभी सबसे पहले जब हम सब्सटीट्यूशन कर लेते हैं ना इस चीज को, तो ये हमारा वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म आ जाता है। अब यहाँ y और x की जगह u और x आ गया, बट अब वेरिएबल सेपरेबल है। अब देखो ये du upon D x है, सबसे पहले आप ऐसे कर सकते हो कि टू से मल्टीप्लाई कर दो दोनों में, तो ये टू टू कैंसिल हो गया, du upon D x आ गया, और टू टू कैंसिल, यहाँ पर टू सेक यू आ गया इस तरह से, ठीक है। या तो ऐसे नहीं करना है तो मत करो, सिंपल मैं बताता हूँ कि ये du और dx को अलग अगर करना है तो du यहीं रखना पड़ेगा, dx यहाँ आ जाएगा, समझ गए। और ये जो सेक यू है ये du के पास आएगा, तो ये समझो ये यहाँ डिवाइड होगा, तो कैसे हो जाएगा कि ये नीचे आ जाएगा अपॉन में सेक यू, और यहाँ ऑलरेडी वन बाई टू है, इसको रखो यहीं पर, और dx के साथ ये dx यहाँ गया, कुछ नहीं है तो समझो वन है। अब क्या करोगे अगले स्टेप में हाफ, देखो ये वन अपॉन सेक यू है, वन अपॉन सेक क्या होता है कॉस यू होता है, और यहाँ पर du है, du को साइड में रख दो, वन अपॉन सेक को कॉस कर दो, और ये one into d x, integration ले लो दोनों साइड का, इंटीग्रेशन ले लो, तो ये हाफ नंबर है, बाहर आ गया कांस्टेंट। कॉस का डेरी इंटीग्रेशन क्या होता है साइन, कॉस का integration sine with respect to u कर रहे हैं तो कॉस यू का साइन यू आएगा। इंटीग्रेशन में क्या होता है, आंसर अगर सी से स्टार्ट हो रहा है तो माइनस देना, इंटीग्रेशन में अगर आंसर सी से स्टार्ट है, सी से स्टार्ट है क्या, नहीं, तो माइनस नहीं आएगा। वन का integration with respect to x, x आएगा और प्लस एक कांस्टेंट सी आया। अब चाहिए तो ये टू हटाने के लिए सब में टू से मल्टीप्लाई करो, तो ये टू टू कैंसिल, यहाँ पर साइन यू आ गया, यहाँ पर टू एक्स आ गया और प्लस यहाँ पर टू सी आ गया। अब इस सी को आप क्या कर दो, यहाँ से सी वन दे दो, two c one. Sine u का वैल्यू क्या था, देखो यहाँ पर यू का value x square plus y square, इस यू की जगह रख दो x square plus y square is equal to two x, और टू सी वन को सी कर दो, तो ये आपका आंसर आ गया। कांस्टेंट को कभी भी बदल सकते हो और यहाँ लिख देने का where c is equal to two c one. Okay, हो गया, बस इतना ही करना था। देखो कितना आसान था, कॉपी करो इसको, अगला देखते हैं। अभी जो हमने क्वेश्चन नंबर थ्री किया फोर्थ में थर्ड, उसका जो आंसर आया वो आपको टेक्स्ट बुक में मिसमैच नहीं हो रहा है, मैंने अभी चेक किया जो, तो उसमें क्या प्रॉब्लम है कि टेक्स्ट बुक में प्रिंटिंग मिस्टेक दिया हुआ है। ओके, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर आपने गलत किया, ऐसा नहीं होता यार, जो आप सम सॉल्व करते हो ना उसका जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है। अब टेक्स्ट बुक में मैच करना जबरदस्ती जरूरी नहीं कि जो टेक्स्ट बुक में दिया है वो मैं जबरदस्ती वही लेके आऊँ, जो आएगा जो सच है वो सच है, समझ में आ रहा है। तो टेक्स्ट बुक में बहुत सारी प्रिंटिंग मिस्टेक है, मैं जो बता रहा हूँ सब सही सही बता रहा हूँ, आप चाहिए तो खुद से सॉल्व करके देखो, दो बार तीन बार देखो, कहीं मिस्टेक मिलती तो ढूंढो और मुझे कमेंट में बताना। वैसे तो मैंने जो बताया वो सही है, टेक्स्ट बुक का करेक्शन आने दो, वो मैं आपको पोस्ट करूँगा वीडियोज़ के जरिए। एक बोर्ड की तरफ से टेक्स्ट बुक करेक्शन की लिस्ट आती है कि कौन कौन से पेज पर कहाँ कहाँ क्या मिस्टेक है, किसके आंसर में मिस्टेक है, क्वेश्चन मिस्टेक है, सब वो मैं जरूर दूंगा आपको, ठीक है। मैं जो बता रहा हूँ भरोसा करो, सारी चीज़ें सही है, नोट्स बनाते रहो, मैं खुद हैंड रिटन नोट्स भी आपको देते रहता हूँ हर चैप्टर का, जो बचे हुए चैप्टर है वो भी देने वाला हूँ, ठीक है। अभी fourth question, cos square x minus two y is equal to one minus two d y by d x. मैं आपको बोलता हूँ ना, वीडियो को स्टॉप कर दो यहाँ पर, बस अब आप स्टॉप करो, अरे बंद मत करना, स्टॉप करो और खुद से ट्राई करो। क्वेश्चन लिख लो ये और खुद से ट्राई करो, गारंटी देता हूँ कर लोगे। अगर आपने फर्स्ट सेकंड थर्ड में अच्छे से ध्यान दिया होगा, तरीका आप सीख गए हो, एकदम इजी है, फटाक से खुद से कर लोगे, फिर प्ले करके मैच कर लेना, और खुद से अगर आ गया ना बहुत मजा आता है, अच्छा लगता, अच्छा लगता है यहाँ पर, ठीक है। अब देखो आगे, cos square x minus two y equal to one minus two d y by d x. देखो cos square के एंगल में बैठा हुआ है, क्या है वो, लेट करो x minus two Y, इस एंगल को उठा लो और इसको u रख दो, क्योंकि इस एंगल में x और y को हम अलग नहीं कर सकते। ओके, वो ऐसे जुड़े हैं कि उनका तलाक करना मुश्किल है, तो अब उसको तलाक नहीं कर सकते तो क्या करो, काजी को लेके आओ, यानी x minus two Y है ना, उसको u ले लो, ठीक है। अब क्या करोगे, ये तो ले लिया, फिर हर बार की तरह इसको differentiating with respect to x कर दो, तो क्या होगा, ये जो x का डेरिवेटिव वन होता है माइनस टू वाई का डेरिवेटिव टू होगा। जैसे टू एक्स का derivative with respect to x two आता है, तो टू वाई का derivative with respect to x two आएगा, और y का derivative again derivative d y by d x आएगा, u का derivative with respect to x d u by d x आएगा। तो अब यहाँ जरूरत क्या है, देखो यहाँ पर देखो कि one minus two d y by d x है, यहाँ one minus two d y by d x already आया, तो इसकी जगह पर, इसकी जगह पर हम direct d u by d x रख सकते हैं। तो बस आगे ज़्यादा सिंप्लीफाई करने की जरूरत नहीं, इतने पे छोड़ दो। अब क्या करो, अब ये फ्रॉम वन, यहाँ वन लग दो, हर बार इक्वेशन वगैरह लिखते जाओ, फ्रॉम वन इसको चाहिए तो टू दे दो, इसको हर बार ऐसे लिखने का, फ्रॉम वन टू एंड थ्री हर बार लिखना। पीछे पहले दूसरे क्वेश्चन मैंने शायद नहीं किया था, आप करना। Okay, cos square, cos square x minus two y को हमने क्या लिया, u is equal to one minus two d y by d x, पूरा का पूरा जो टर्म है वो आ चुका है d u by d x, पूरा हटा दो d u by d x, ये हो चुका है d u by d x.
अब आ चुका है वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म। अब इसको सॉल्व करना है। सॉल्व कैसे किया जाए, यहाँ कर देता हूँ सॉल्व। देखो कॉस स्क्वायर you है d u by d x, अब डी यू डी एक्स को सेपरेट करना, डी यू ऊपर है उसको वहीं रखो, जो नीचे डी एक्स है उसको लेफ्ट हैंड साइड में लाओ, तो डी एक्स यहाँ आ गया, यहाँ पर डी यू है, तो डी यू डी एक्स का तलाक कर दिए। अब जो डी यू, ये कॉस स्क्वायर you है, इसमें you variable है, ये डी यू के साथ होना चाहिए, ये तो लेफ्ट हैंड साइड में है, तो यहाँ से जब ये डी यू के पास जाएगा तो अपॉन में चला जाएगा, तो यहाँ पर वन अपॉन कर दो, कॉस स्क्वायर you है या डी यू के नीचे लिख दो, ये कॉस स्क्वायर है, ओके। अब ये हो गया, तो ये डी एक्स अपॉन में था, यहाँ आ गया, और कॉस स्क्वायर you जो डी यू के नीचे आ गया इस तरह से। अब क्या करो, दोनों साइड का इंटीग्रेशन कर दो। इंटीग्रेशन क्या पहले सिंप्लीफाई भी कर सकते हो, चलो ऐसे करते हैं, ये डी एक्स में वन है, कुछ नहीं है तो वन है, यहाँ पर integration one upon cos square क्या होता है, सेक्स स्क्वायर you है विथ रिस्पेक्ट टू you. अब देखो वन का integration with respect to x, x आ जाएगा, सेक्स स्क्वायर किसका डेरिवेटिव होता है, टेन, टेन का डेरिवेटिव होता है, और sec square u with respect to u है, तो सेक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टेन यू, अरे इंटीग्रेशन टेन यू और एक कांस्टेंट निकल कर आएगा। अब यहाँ पर आंसर में x है, c है बराबर u क्यों आया, u तो क्वेश्चन में था नहीं, तो u आपने किसको लिया था, x माइनस टू आई को, u की जगह लिख दो x माइनस टू आई, सो ये tan, फिर यहाँ x माइनस टू आई आ गया और प्लस क्या आ गया c। अब फिर से इस x माइनस टू आई को अलग नहीं कर सकते, एंगल में वैसे ही रहने दो, इसको हाईलाइट कर दो, ये हो चुका है आंसर, हो गया सिंप्लीफाई। कितना आसान है देखो, मैच करो, आपने पहले किया था, सही आया ना, वेरी नाइस, कॉन्ग्रेचुलेशन। चलो लास्ट क्वेश्चन फिफ्थ वाला देख लेते हैं। अब आ गए हम लोग लास्ट क्वेश्चन पे, फिफ्थ क्वेश्चन क्या है देखो, two x minus two y plus three d x minus x minus y plus one d y is equal to zero. यहाँ पर हमें कंडीशन दी है when x is equal to zero and y is equal to one, यानी याद करो क्वेश्चन नंबर थ्री था ना, पर्टिकुलर सॉल्यूशन वाला क्वेश्चन, वैसा क्वेश्चन है ये। यानी यहाँ पर जो कांस्टेंट सी लास्ट में आता है ना, उस सी की वैल्यू ये वैल्यू से निकालेंगे और वापस से सी की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे। लेकिन सबसे पहले देखो क्या ये वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में है। यहाँ देखो two x minus two y plus three के साथ इंटू डी एक्स है, यहाँ x minus y plus one के साथ इंटू डी वाई है, तो एक्स और वाई अलग करना मुश्किल है। तो हम क्या करते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं। देखो ये two x minus two y है, यहाँ एक्स माइनस वाई है, कोई ऐसा कॉमन नहीं दिख रहा जिसको मैं you substitute करूँ, है ना, मुझे तरीका है ना किसी को सब्सटीट्यूट कर देते हैं तो करते कुछ। तो देखो ये two x minus two y, इसमें से टू कॉमन ले लो तो क्या बचेगा, एक्स माइनस वाई और प्लस थ्री, तो ये हो गया। यहाँ डी एक्स है, ये जो माइनस में चीज़ है उसको उस तरफ लेके जाओ तो इज इक्वल टू, ये वहाँ गया तो x minus y plus one into d y equal to zero हट गया, ये निगेटिव था तो पॉजिटिव हो गया। अब दोनों तरफ देखो एक्स माइनस वाई दिख रहा है, उसी को ले लो, let x minus y is equal to u, derivative differentiating with respect to x, x का डेरिवेटिव वन माइनस वाई का derivative with respect to x d x, ये एक्स का विथ रिस्पेक्ट टू एक्स था, यू का derivative d u by d x. आपको लग रहा है सर इतना स्पीड में क्यों भाग रहे हैं, अरे पूरा खत्म होने आया सब, कितनी बार बताऊं, वही चीजें मैं सिक्स पॉइंट थ्री में बता कब से बता रहा हूँ, फर्स्ट क्वेश्चन सेकंड क्वेश्चन, अब ये लास्ट क्वेश्चन है।
अगर आपको लग रहा है कि मैं स्पीड में जा रहा हूँ ना, तो वीडियो की जो प्लेबैक स्पीड होती है कम करके देखो, ठीक है, ओके। अब, अब मेरी स्पीड कभी भी आपके हाथ में है। आपको लगता है मैं स्पीड में जा रहा हूँ तो सेटिंग में जो होता है ना, प्लेबैक स्पीड में हाफ कर सकते हो, स्लो कर सकते हो, डेढ़ गुना कर सकते हो, डबल स्पीड करके देख सकते हो, आपके ऊपर है, कोई टेंशन मत लो, फटाफट बता रहा हूँ, देख लो। तो one minus d y by d x is equal to d u by d x आया। यहाँ जरूरत क्या है, देखो यहाँ पर ये डी वाई है, ये डी एक्स है, अगर ये यहाँ आता है तो d y by d x आता है। एक काम करते हैं, यहाँ से ना मैं d u d y by d x की वैल्यू निकालता हूँ। ये one d u by d x यहाँ पर आया तो minus d u by d x, और ये minus d y by d x वहाँ चला गया तो plus d y by d x. अब ये मेरा सब्सटीट्यूशन पार्ट है, इसको अलग से करो, इतना तो हम हर बार कर रहे हैं। देखो ये तरीका आपने देखा, कभी x प्लस वाई होता है, कभी x माइनस वाई, जो भी होता है इसको u लिया। अब यहाँ से देखो रख दो टू, इसको इक्वेशन नंबर वन रख दो, चाहिए तो ये टू रख दो और इसको three. So you can write from, हर बार ये करना, from one two and three. तो two times x minus y क्या है, देखो u, two times u plus three into d x, फिर is equal to x minus y को क्या करेंगे, u plus one into d y. अब ये आ चुका है, बट ये डी एक्स और डी वाई भी हटना चाहिए ना, तो एक काम करते हैं हम लोग, उसके लिए भी सब्सटीट्यूशन करते हैं। ये देखो ये u plus one को यहाँ लाओ, two u plus three upon u plus one is equal to, ये डी वाई है, ये डी एक्स यहाँ गया तो अपॉन डी एक्स हो गया। अब देखो आपको समझ में आ रहा होगा क्या करना चाहिए। देखो two u plus three, two u plus three upon u plus one ये है, ये d y by d x है, इसको देखो d y by d x की वैल्यू इक्वेशन थ्री में one minus d u by d x रख दो, one minus d u by d x. क्या किया मैंने, ये जो d y by d x था उसको हटा के उसकी वैल्यू थ्री से रख दिया। अब सिंप्लीफाई करना, अब डी यू डी एक्स को अलग करना पड़ेगा, लेकिन उसके साथ ये वन है, तो क्या करो minus d u by d x को यहाँ ले लेते हैं तो प्लस हो गया, यहाँ पर वन है, इस पूरे टर्म को वहाँ लेके जाओ तो minus two u plus three upon u plus one बच गया, ये यू है। हाँ आप यहाँ वहाँ करते रहो, सिंप्लीफाई करने से मतलब है, ठीक है, कोई ऐसा फिक्स तरीका नहीं कि यही करने का। अब इसको सेपरेट करने के लिए वन माइनस उसके साथ था वो नहीं होना चाहिए था, तो अब यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, अरे इसको अच्छे से लिखता हूँ, हाँ वन के अंदर u plus one का multiply, one into u plus one, u plus one minus, ये माइनस होगा तो दोनों sign change, upon u plus one. Simplify करो, d u by d x is equal to, देखो ये u और minus two u, one u में से माइनस टू you किया तो minus one u, one minus three तो minus two, one minus three minus two upon u plus one हो गया। अब इतना तो आ चुका है, ओके। अब क्या किया जाए आगे, अब आगे देखो यहाँ पर डी यू और डी एक्स दो वेरिएबल है, u और x, और यहाँ पर सिर्फ u आया है, x है नहीं, और डी एक्स नीचे है यहाँ पर, तो हम इक्वल के बाद इस डी एक्स को यहाँ लेके जाते हैं डी एक्स, और ये जो चीज़ें हैं, अच्छा यहाँ से हम ऐसे कर सकते हैं, माइनस कॉमन रख सकते हैं, माइनस और ये प्लस, माइनस कॉमन ले लिया, यहाँ पर ये माइनस को यहीं रहने दो, फिर इस टर्म को उठा के यहाँ लाओ डी यू के पास। यहाँ पर देखो इक्वल के पहले सिर्फ डी यू बचा है, तो ये u प्लस वन नीचे था, यहाँ आके u प्लस वन ऊपर हो गया, ये u प्लस टू ऊपर है वो नीचे आ गया। आप चाहिए तो माइनस को भी ला सकते थे, लेकिन क्यों कंफ्यूजन करने का, उसको वहीं रखो, ठीक है। अब ये हो चुका है, अब मेरा डी यू अलग हो गया है, डी एक्स अलग हो गया है। डी यू के साथ यू वाले पार्ट्स अलग हो गए और डी एक्स के साथ जो भी एक्स वाले पार्ट्स थे कोई नहीं था तो कोई प्रॉब्लम नहीं, डी एक्स अकेले बैठा है। अब आप इंटीग्रेशन करो, इंटीग्रेशन करना यहीं पर कर देता हूँ मैं, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड। देखो यहाँ पर एक मिनट, ये इक्वल था और ये माइनस था, इंटीग्रेशन ले लो इस तरह से, माइनस अंदर बाहर रखो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर ये डी यू है, इसको अब इंटीग्रेशन लेना आपके लिए चैलेंज है कि आप किस तरह से u plus one upon u plus two लेते हैं। इंटीग्रेशन चैप्टर आपने किया है, चलो ट्रिक लगाते फटाफट। इंटीग्रेशन देखो यहाँ पर u प्लस वन है, यहाँ u प्लस टू है अपॉन डी यू है, इंटीग्रेशन माइनस डी एक्स है। अब देखो यहाँ पर अपॉन में u प्लस टी है, दोनों का पावर वन वन सेम है, तो क्या करो पता है, यहाँ टू है ना, तो इस वन को चेंज करते ना, वन को लिखते two minus one, two minus one one आता है, यहाँ वन था तो टू माइनस वन वन हो गया, u plus two minus one यानी वन हुआ, नीचे ऊपर सेम हो गया। या तो तरीका क्या था याद है, अभी यहाँ पर प्लस वन है, u प्लस वन है, तो हम ऐसे करते थे u प्लस वन को दूर रखो, यहाँ पर क्या करो प्लस टू करो और माइनस टू करो, क्योंकि यहाँ अपॉन में प्लस टू चाहिए ना, तो ये क्या हो जाएगा u प्लस टू और प्लस वन माइनस टू वापस से माइनस वन आ जाएगा। तो ये तरीका लगाओ या डायरेक्ट मैं जो सिखा रहा हूँ वो करो। सब इंटीग्रेशन आपने किया ना, वहाँ सीखा है। U प्लस वन है तो इस प्लस वन को यहाँ प्लस टू है, यहाँ वन है, हमारे यहाँ वन है, तो वन को क्या करो टू माइनस वन कर दो सीधा। अब इसको सेपरेट करो, u plus two upon u plus two minus one upon u plus two, समझ में आ रहा है, और इंटू डी यू, इसको चाहिए तो आप कर दो, या तो रुको ना एक ही साथ करते दोनों इंटीग्रेशन। अब इसको कैंसिल करो, ये वन आया, ये आ गया integration one with respect to u minus ये इंटीग्रेशन आया one upon u plus two with respect to u. इसको रुको रुको जरा, ओके। अब वन का integration with respect to u, u आएगा, one upon x, one upon x का इंटीग्रेशन लॉग एक्स होता है, तो ये लॉग आ गया, लॉग वो भी u plus t two, u plus two का अगेन डेरिवेटिव करोगे विद रिस्पेक्ट टू यू तो वन ही आने वाला है, यू का वन, ओके। तो इज इक्वल टू माइनस, यहाँ वन है, वन का इंटीग्रेशन एक्स आ गया प्लस एक कांस्टेंट सी आ गया। अब यू तो नहीं चाहिए ना, यू क्या था यहाँ देखो, यू क्या था एक्स माइनस वाई, यू को रिप्लेस करो, यू को x minus y minus log u plus two, अरे यहाँ भी यू है, इस यू को भी रिप्लेस करना पड़ेगा, ओके। इस यू को रिप्लेस करो, यू क्या था फिर से एक्स माइनस वाई, तो ये आ गया x minus y plus two is equal to minus x plus c. थोड़ा सिंप्लीफाई करते, माइनस एक्स यहाँ ले लेते, तो ये एक्स ऑलरेडी था, माइनस एक्स आके प्लस एक्स हुआ, कैंसिल मत कर देना, माइनस एक्स यहाँ पर आया प्लस एक्स हुआ, x plus x two x minus y x x ये हो गया, minus log x minus y plus two, ये हमारा आंसर आ चुका है, ठीक है। लेकिन फिफ्थ वाले में ये वैल्यू दी थी, देखो when x is equal to zero and y is equal to one, तो आप यहाँ पर लिखोगे when x is equal to zero and y is equal to one, ये लिख के ना आप पर्टिकुलर सोल्यूशन निकालोगे, c की वैल्यू निकाल के सब्स्टिट्यूट करना है। चलो रख के देखते हैं, x की जगह जीरो रखते हैं, two into zero zero minus y की जगह वन रखा, आ, एक मिनट, हाँ हाँ माइनस माइनस लॉग एक्स की जगह zero minus one plus two is equal to c. क्या आ रहा है देखो, zero minus one minus one minus log, देखो जीरो टू माइनस वन क्या वन होता है, two minus one one, one plus zero one, so log one is equal to c. देखो लॉग ऑफ वन जीरो होता है, तो यहाँ क्या minus one minus zero is equal to c. और फाइनली हमें क्या मिल गया, यहाँ पर देखते हो सी की वैल्यू क्या मिल गई, माइनस वन, सी की वैल्यू मिल गई माइनस वन। इसके बाद का ये स्टेप है, ठीक है। अब फाइनल आंसर लिखने की बारी आ गई। फाइनल आंसर कैसे लिखोगे, दिखाई दे रहा है, यस है जगह। अब देखो यहाँ पर जो ये इक्वेशन था फाइनली, ये इसको इक्वेशन नंबर आप चाहिए तो फोर दे दो, फोर के अंदर सी की वैल्यू रख दो, okay, two x minus y, two x minus y minus log minus log x minus y plus two plus two is equal to c. C कितना है, minus one is equal to minus one. दिखाई दे रहा है क्या, दिख रहा है कैमरे में? हाँ दिख रहा है, चलो ओके। अब minus one, two x minus y is equal minus log, ये था ना minus log x minus y plus two, c की जगह वैल्यू, अब ये माइनस में है ना, एक काम करो उसको इस साइड लेके आ जाओ, so two x minus y minus log x minus y plus two, ये माइनस वन इस तरफ आया तो plus one is equal to zero, और ये आ गया आपका फाइनल सोल्यूशन differential equation का। तो इसमें अलग क्या था, यहाँ पर ये डेटा दिया था ना, इसका यूज कर रहे हैं हम लोग, यहाँ से हटा देता हूँ मैं, यहाँ पर लिखा है देखो, okay, when x is zero and y is two one, तो ये वैल्यू रख के सी की वैल्यू वापस निकालना क्वेश्चन नंबर थ्री के जैसे, और फिर फाइनली जो सोल्यूशन हमने निकाला। चलो कॉपी कर लो इसको। तो उम्मीद करूंगा दोस्तों आपको सब कुछ समझ में आ रहा है, सारी चीज़ें मैं डिटेल में स्टेप बाय स्टेप हर एक क्वेश्चन करा रहा हूं। आपको लगता है कि सर स्किप कर दो क्वेश्चन, ये खुद से कर रहे हैं, कोई बात नहीं, भगा के देख लो क्वेश्चन स्किप कर लो, लेकिन ये उन सारे बच्चों के लिए जो किसी न किसी क्वेश्चन पे अटक जाते हैं, मैं सारे क्वेश्चन करके दे रहा हूँ। इसी के साथ 6.3 जो है ये पूरा हो गया और हमने एक बोलते हैं ना माइलस्टोन अचीव कर लिया है। धीरे धीरे slowly and steady we will win the race, we will complete the syllabus. And अब नेक्स्ट जो लेक्चर होगा वहां पर 6.4 हम स्टार्ट करेंगे। अभी आपने जो क्वेश्चन नंबर 4 देखा, यहां पर आपने देखा किस तरह से आप जो वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म करने के लिए सब्सटीट्यूट कर रहे हैं। इसी मेथड से पूरा का पूरा जो 6.4 होने वाला है उसमें अप्रॉक्स 15 क्वेश्चंस हैं, वो सारे क्वेश्चन ऐसे ही करने वाले हैं। ये सारी चीजें अगर आपको आ गई होगी तो 6.4 जो एक्सरसाइज है वो बहुत ईजी लगेगा आपको। हाँ, लेकिन सॉल्यूशन देखो ये कितना लंबा गया, सॉल्यूशन लंबा जाएगा, बहुत सारे बच्चे देख के डर जाते हैं, लेकिन मैं आपको डायरेक्ट 6.3 सिखा रहा हूँ क्या? नहीं, 6.1 हमने किया, 2 किया, 3 किया। 6.3 में बहुत एक बड़ा एक्सरसाइज था, उसके अंदर स्टार्टिंग के छोटे छोटे क्वेश्चन थे, क्वेश्चन नंबर 1 में, फिर 2 में, फिर 3 में हमने पर्टिकुलर सोल्यूशन देखा, तब जाके हमने वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म देखा। छोटी छोटी चीज़ें करते करते कब हम बड़े बड़े सम सॉल्व करने लगे आपको पता भी नहीं चला, इतने बड़े सम्स हम सॉल्व कर ले रहे हैं। तो इसी तरह से 6.4 जो है उसमें भी काफ़ी बड़े बड़े सम्स है, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर आप 6.3 तक सीख चुके हैं, एक्सपर्ट हो गए, तो 6.4 आपको आ ही चुका है। ओके, जरा भी टेंशन नहीं लेना, मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगा किस तरह से सॉल्व करना है। 15 क्वेश्चन है, फटाफट हम लोग सॉल्व कर लेंगे। उसके बाद और 6.5 और 6.6 है। 6.5 इस साल 2020 में कोविड की वजह से सिलेबस से निकाला गया है, लेकिन उसको भी बाद में मैं करा ही दूंगा, लेकिन जो जरूरी है पहले वो करा दूंगा। ठीक है, पूरा सिलेबस हमारा कंप्लीट होने वाला है। जैसे ही डिफरेंशियल हमारा कंप्लीट होता है, लाइन एंड प्लेन एक बचा हुआ है वो कंप्लीट करने वाला हूँ। साथ ही मैं, मैं मिसलेनियस के लिए आप लोगों के लिए जो है मैं लेक्चर्स की तैयारी कर रहा हूँ। आपको फटाफट मिसलेनियस देना है, कैसे देना है, और एक अलग तरीके से मैं मिसलेनियस आपके सामने लेके आने वाला हूँ। टेस्ट सीरीज भी आपकी चालू हो रही है इस हफ्ते से। टेस्ट सीरीज के लिए मैं आपको कम्युनिटी और टेलीग्राम पर रेगुलर अब अनाउंस करते रहूंगा। आप लोग तैयारी कीजिए, टेस्ट दीजिए, अपने आप को तैयार कीजिए कि कैसे भी करके हमें 100 में से 100 में मार्क्स लाना ही है। ठीक है, और इस चैनल से पढ़ाई कर रहे हो यार, चैनल का नाम रखना, ओके, और जितना ज़्यादा हो सके मार्क्स लाना है, उसके लिए पहले तो तैयारी करो, मार्क्स दूर की बात है, पहले कर्म करो, मेहनत अपने आप होगी, कर्म करोगे, मेहनत करोगे, फल अपने आप आएगा। ठीक है, मेहनत आपको करना है और मैं आपके साथ हूँ। टेस्ट सीरीज से लेके पीडीएफ नोट से लेके सब टेलीग्राम पर दे रहा हूँ, टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ फटाफट। ओके चलो, और एक रिक्वेस्ट है आपसे, चैनल पर अगर आप पहली बार लेक्चर मेरा देख रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, देखो मैंने सब कुछ करके रखा है, सब्सक्राइब कर लो चैनल को और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, जूनियर्स को करो, 10वीं वालों को, 11वीं वालों को, कॉमर्स वालों को, सभी का मैथ्स में पढ़ा रहा हूँ। सबसे पहले मेरा टारगेट था साइंस, मैंने इलेवन ट्वेल्थ का साइंस 90% पूरा कर दिया, एक एक चैप्टर बाकी वो हो जाएगा यार, अभी तो भरोसा करो, एक एक चैप्टर है, सब कुछ कराऊंगा, मिसलेनियस कराऊंगा और सी टी जेई के लेक्चर सब दूंगा मैं आपको, सभी में शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक ये चैनल जाने दो। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय एवरीवन।